नमस्कार दोस्तों, Happy king study GK में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं राजस्थान की बावड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक की। इसके बाद में इस टॉपिक से जितने भी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है वो देखेंगे। तो अगर दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहली बावड़ी है चांद बावड़ी। ये कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में। इस बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो इस बावड़ी का निर्माण करवाया था चांद कंवर ने। और इसी बावड़ी को उपनाम क्या है? इसे ही चौहान बावड़ी बोलते हैं, इसे चौहान बावड़ी भी कहते हैं। अगली वाली बावड़ी है चांद बावड़ी दौसा में। तो इस बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? राजा चंद्र ने इस बावड़ी का निर्माण करवाया था। कौन सी शताब्दी में करवाया था? तो नौवीं शताब्दी में इस बावड़ी का निर्माण करवाया था। ये कितना मंजिला इमारत है? तो ये तेरह मंजिला इमारत है और इसमें लगभग लगभग पैंतीस सौ सीढ़ियाँ हैं। और इसकी गहराई की बात की जाए तो ये कितनी है? तो इसकी गहराई है लगभग पैंतीस सौ फीट इसकी गहराई है। और इसी के पास, इसी चांद बावड़ी के पास हर्षद माता का मंदिर स्थित है। इसके अलावा बात की जाए तो इसे अंधेरे उजाले की बावड़ी भी कहते हैं। किसे? चांद बावड़ी दौसा को। इसके अलावा बात की जाए तो दोस्तों इसके लिए एक वाक्य प्रचलित है कि जिन सीढ़ियों से आप ऊपर गए हैं वापस उन सीढ़ियों से आप नीचे नहीं आ सकते। कौन सी बावड़ी से? चांद बावड़ी दौसा से। इसके अलावा बात की जाए तो यहाँ पर विदेशी और हिंदी फिल्मों की शूटिंग की जा चुकी है। कौन कौन सी हिंदी फिल्में कौन कौन सी हैं? जैसे कि एक तो जैसे भूल भुलैया फिल्म और पहली फिल्म जैसी फिल्मों की शूटिंग की जा चुकी है। और अंग्रेजी फिल्म की बात की जाए तो इसमें द फॉल फिल्म की शूटिंग की जा चुकी है। अगली वाली बावड़ी है आलूदा की, आलूदा का बुबानिया कुंड। ये कहाँ स्थित है? तो ये भी दौसा जिले में स्थित है। किसके पास? ये भी चांद बावड़ी के पास ही स्थित है। इसे ही या तो एग्जाम ऐसे पूछ लेते कि आलूदा का बुबानिया कुंड या बुबानिया कुंड, ये भी कहाँ स्थित है? आभानेरी दौसा में। ये भी किसके पास स्थित है? चांद बावड़ी के पास स्थित है। और ये भंडारेज बावड़ी भी ये कहाँ स्थित है? ये भी आभानेरी दौसा में, ये भी चांद बावड़ी के पास में स्थित है। विशाल बावड़ी, ये विशाल बावड़ी कहाँ स्थित है? ये भी भंडारेज दौसा में स्थित है। सत बीस देवरी बावड़ी कहाँ स्थित है? ये भी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है। और देवरा बावड़ी कहाँ स्थित है? ये बेंगू चित्तौड़गढ़ में स्थित है।
नाथवत जी की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है बेंगू चित्तौड़गढ़ में। और सुनार की बावड़ी कहाँ स्थित है? ये ये भी बेंगू चित्तौड़गढ़ में स्थित है। माता जी की बावड़ी कहाँ स्थित है? ये भी बेंगू चित्तौड़गढ़ में स्थित है। इसके अलावा बात करें तो दूध बावड़ी कहाँ स्थित है? तो दूध बावड़ी स्थित है माउंट आबू सिरोही में, जबकि एक है दूध तलाई कहाँ स्थित है? तो दूध तलाई कहाँ स्थित है? ये तो दूध बावड़ी है, एक स्थित है दूध तलाई। ये दूध तलाई कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उदयपुर जिले में। आगे वाली बावड़ी की बात करें तो झालर बावड़ी कहाँ स्थित है? तो झालर बावड़ी है बेंगू चित्तौड़गढ़ में। हरामखोर बावड़ी कहाँ स्थित है? तो हरामखोर बावड़ी है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। आगे बात करें तो भारतीयों की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो भारतीयों की बावड़ी है गांधीनगर चित्तौड़गढ़ में। खुरा बावड़ी कहाँ स्थित है? खुरा बावड़ी है बड्डी सादड़ी चित्तौड़गढ़ में। और रानी जी की बावड़ी कहाँ स्थित है? बूंदी में। इसके इस बावड़ी की बात की जाए तो राव राजा अनिरुद्ध की पत्नी कौन थी? नाथभट्ट द्वारा इस बावड़ी का क्या करवाया गया था? निर्माण। कौन सी बावड़ी का? रानी जी की बावड़ी का। आगे वाली बावड़ी की बात करें तो मामादेव कुंड कहाँ स्थित है? ये स्थित है कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद में। कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? राजसमंद में। आगे बात करें तो मंदाकिनी कुंड कहाँ स्थित है? तो मंदाकिनी कुंड स्थित है अचलगढ़ सिरोही में। इंजन बावड़ी कहाँ स्थित है? तो इंजन बावड़ी स्थित है जोधपुर में। इस बावड़ी का भी निर्माण किसने करवाया था? कंवर इंजन ने इस बावड़ी का निर्माण करवाया था। आगे बात करें तो नौलखा बावड़ी कहाँ स्थित है? तो नौलखा बावड़ी है डूंगरपुर जिले में। इस बावड़ी की बात की जाए तो इस बावड़ी का निर्माण करवाया था रानी प्रेमल देवी ने। प्रेमल देवी किसकी पत्नी थी? ये आस्करण की पत्नी थी। आगे बात करें तो हर्षनाथ की बावड़ी ये कहाँ स्थित है? हर्ष सीकर में। आगे बात करें तो पाताल तोड़ बावड़ी, ये पाताल तोड़ बावड़ी कहाँ स्थित है? धौलपुर जिले में। आगे बात करें तो पांचवा माजी की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये जोधपुर जिले में। चोर बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये उदयपुर में जिले में। जबकि हरामखोर बावड़ी कहाँ स्थित थी? तो हरामखोर बावड़ी स्थित थी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में और चोर बावड़ी है उदयपुर जिले में। आगे बात करें तो हरबोला की बावड़ी कहाँ स्थित है? जोधपुर में। और सुगंधा बावड़ी कहाँ स्थित है? ये भी जोधपुर जिले में। आगे वाली बावड़ी की बात की जाए तो रानी हाड़ी की बावड़ी कहाँ स्थित है? टोडा राय सिंह टोंक में।
इसके अलावा बात की जाए तो ये रानी रानी हाड़ी कहाँ की रहने वाली थी? ये बूंदी की रहने वाली थी। और इसका विवाह किससे हुआ था? तो ये इसका विवाह था सलूम्बर के रतन सिंह चूड़ावत के साथ इसका विवाह हुआ था। जबकि रानी हाड़ी महल कहाँ स्थित है? ये तो रानी हाड़ी की बावड़ी टोडा सिंह टोंक में, जबकि रानी हाड़ी महल स्थित है सलूम्बर उदयपुर में। ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करें तो पन्ना मीना की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो पन्ना मीना की बावड़ी स्थित है आमेर जयपुर में। जबकि एक है पन्ना शाह का तालाब, तो पन्ना शाह का तालाब तो खेतड़ी झुंझुनू में, और पन्ना मीना की बावड़ी स्थित है आमेर जयपुर में। ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बात करें तो परचा बावड़ी, तो परचा बावड़ी कहाँ स्थित है? रामदेवरा जैसलमेर में। इसे ही क्या बोलते हैं? इसे ही भैरव बावड़ी। इसी का दूसरा नाम क्या है? परचा बावड़ी का दूसरा नाम है भैरव बावड़ी भी कहते हैं। आगे बात करें तो हर्षनाथ की बावड़ी, हर्षनाथ की बावड़ी कहाँ स्थित है? ये सीकर जिले में। इसके अलावा अन्य फैक्ट्स की बात की जाए तो बावड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? बूंदी जिले को। दोस्तों ये मिस प्रिंट हो गया, यहाँ पर आप कर लेना चमना मीणा की बावड़ी। ये चमना मीणा की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है शाहपुरा भीलवाड़ा में। दोस्तों शाहपुरा भी तीन जगह है, शाहपुरा भी राजस्थान भी तीन जगह है। पहले बात की तो शाहपुरा जयपुर में, शाहपुरा भीलवाड़ा और शाहपुरा धौलपुर में, ये तीन जगह है। जबकि ये चमना मीणा की बावड़ी कहाँ स्थित है? शाहपुरा भीलवाड़ा में स्थित है। यह अपन को ध्यान रखना है। इसके अलावा बात की जाए तो इस चमना बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण करवाया था महाराजा उमेद सिंह ने इस बावड़ी का निर्माण करवाया था। दोस्तों इसके बाद में अपन देखने वाले हैं जि, जितने भी इस टॉपिक से एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन वो देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है आज के लिए, तो पहला है चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो चांद बावड़ी कहाँ स्थित है अभी आपने देखा था, तो चांद बावड़ी दो जगह है, पहली जोधपुर में और दूसरी कहाँ स्थित है? जोधपुर में। तो इसमें इसमें जोधपुर ऑप्शन नहीं दे रखा, तो, तो इसमें एक ही ऑप्शन दे रखा है दौसा जिले। तो चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? पहली जो, जो, जोधपुर में और दूसरी दौसा में। दौसा जिले में भी कहाँ स्थित है? आभानेरी में। तो अपन को ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है नौलखा बावड़ी। तो नौलखा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया था रानी परिमल देवी ने। ये परिमल देवी किसकी पत्नी थी? तो ये आस्करण की पत्नी थी, अपन को ये ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो पन्ना मीना की बावड़ी स्थित है। तो पन्ना मीना की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आमेर जयपुर में। जबकि अब अपन को पता कि पन्ना शाह का तालाब कहाँ स्थित है? ये स्थित है खेतड़ी झुंझुनू में। अगला क्वेश्चन, रानी हाड़ी की बावड़ी स्थित है। तो रानी हाड़ी की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है टोडा राय सिंह तहसील टोंक जिले में। आगे बात करें तो हरामखोर की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो हरामखोर की बावड़ी स्थित है, ये स्थित है चित्तौड़गढ़ जिले में। जबकि चोर बावड़ी कहाँ स्थित है? ये स्थित है उदयपुर जिले में। आगे बात करें तो दूध बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो दूध बावड़ी किस जिले में स्थित है? माउंट आबू सिरोही में। जबकि दूध तलाई कहाँ स्थित है? ये स्थित है उदयपुर जिले में। आगे बात करें तो परचा बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो परचा बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो ये जैसलमेर जिले में स्थित है। इस परचा बावड़ी का दूसरा नाम क्या है? तो इस परचा बावड़ी का दूसरा नाम है भैरव बावड़ी। अगले वाले क्वेश्चन की बात करें तो त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण करवाया था रानी रामस्ते ने। तो इसमें बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुनार की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो सुनार की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? बेंगू में। बेंगू कहाँ स्थित है? तो बेंगू चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन, चमना बावड़ी स्थित है। तो चमना बावड़ी कहाँ स्थित है? तो चमना बावड़ी स्थित है भीलवाड़ा जिले में। भीलवाड़ा की कौन सी तहसील में? शाहपुरा तहसील में। अगला क्वेश्चन है, बावड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो बावड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो बूंदी जिले को। तो इसमें डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस बावड़ी को चौहान बावड़ी भी कहा जाता है? तो चौहान बावड़ी किसे कहा जाता है? तो इसमें चांद बावड़ी को चौहान बावड़ी कहा जाता है। तो चौहान बावड़ी का निर्माण, इस बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? रानी चांद कंवर ने। अगला क्वेश्चन, राव राजा अनिरुद्ध की पत्नी नाथवत द्वारा निर्मित बावड़ी है। तो कौन सी बावड़ी है? तो इसमें बी ऑप्शन सही होगा, रानी जी की बावड़ी। तो इसमें बी ऑप्शन अपन को ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थे बावड़ी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।